हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Vivek Rana स्टॉक्स में। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। तो दोस्तों बात करेंगे आज Tata Power Share के बारे में, राइट। ये स्टॉक में आपको क्या करना चाहिए, क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए फ्यूचर में। और जैसा आपको पता है टाटा पावर का स्टॉक है, राइट, एक मल्टीबैगर स्टॉक ऑलरेडी आप बोल सकते हो कि मल्टीबैगर स्टॉक है जिस वैल्यूएशन में मिल रहा है। लगातार प्रमोटर्स बाय कर रहे हैं स्टॉक को नीचे के लेवल से, राइट। और चार्ट में भी स्टॉक मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट हाँ एक सौ पंद्रह एक सौ सोलह रुपये जो भी प्राइस चल रहा है वहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग जोन है इसका, ठीक है। तो अगर आप सोच रहे हो कि लॉन्ग टर्म में इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहती हो और आपने अभी तक करा नहीं है, तो डेफिनेटली ये वीडियो आपको हेल्प करने वाला है कि आपको किस बेस्ट प्राइस में एंट्री करनी चाहिए। तो वीडियो को आप प्लीज़ अंत तक देख के जाना, कोई भी समझ आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर ही देते हो, मुझे पता है। साथ में आप हमें ट्विटर, टेलीग्राम और इंस्टा फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं analysis of Tata share, Tata, Tata power share के बारे में। तो दोस्तों जैसे आपको पता है टाटा पावर की खबरें बहुत चल रही है कि इसका टेस्ला के साथ जॉइंट वेंचर होने वाला है। दोस्तों होना भी चाहिए क्योंकि आपको पता है पावर स्टॉक है, ठीक है। तो जैसे आपको पता है जैसे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल स्टॉक्स रडार में रखिए, नहीं मतलब कहने का ये है कि जो आपके बोल सकते हो जो जो कंपनी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बनाएगी, राइट, तो उनको पावर की आवश्यकता होगी, चार्जिंग पॉइंट्स की आवश्यकता होगी। तो डेफिनेटली टाटा पावर एक उनके लिए एक अच्छा पावर सप्लाई का काम कर सकता है। तो डेफिनेटली स्टॉक को हम रडार में रख सकते हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी बढ़िया है। और दूसरा रीजन दोस्तों इसका ये हो सकता है, टाटा पावर आपका अगर ऑल टाइम आप चार्ट देखते हो तो ये स्टॉक आप बोल सकते हो कि एक सुदबुद होकर पड़ा हुआ दो हज़ार आठ से, ठीक है। अब दोस्तों मुझे लगता है पर्सनली, देखिए मैं आपको थोड़ा ना एक तरीका बताता हूँ स्टॉक मार्केट में काम करने का तरीका। अब जो स्टॉक्स दो हज़ार आठ से, जो स्टॉक ने दो हज़ार आठ का हाई ब्रेक नहीं कर पाए किसी भी रीजन से, वो रीजन कुछ भी हो सकता है। अब वो स्टॉक डेफिनेटली आउट परफॉर्म करेंगे इस रैली में। मतलब रैली का मतलब कि इस सेकंड जो अभी कोविड के वजह से जो फॉल आया था, करेक्शन आया था, जो बहुत बड़ा वो देखा गया था क्रैश मार्केट में, तो मुझे लगता है जो इस क्रैश में पार्टिसिपेट करेंगे वो स्टॉक होंगे आपके टाटा पावर और टाटा मोटर जैसे स्टॉक। और जो स्टॉक ने अपना दो हज़ार आठ के हाई तोड़ नहीं पाया, जैसा आपको पता है S B I, S B I stock ने भी दो हज़ार आठ का अपना हाई नहीं तोड़ पाया, तो डेफिनेटली इन स्टॉक को रडार में रखो जिन्होंने अपने दो हज़ार आठ के हाई नहीं ब्रेक करे हैं किसी भी कारण से, ठीक है। डेफिनेटली अब ये स्टॉक दो हज़ार आठ का हाई भी तोड़ेगा, उससे ऊपर भी जाएंगे, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली टाटा पावर एक अच्छी स्टोरी बनाते हुए नज़र आ रहा है, न्यूज़ भी इसके फेवर में नज़र आती मिल नज़र आ रही है बहुत सालों से, दिनों से आप बोल सकते हो, आप देखते हो हर हर जगह आपको एक पॉजिटिव खबर देखने को मिलेगी। और डिनाई कर दिया उसे, एक नहीं ताज़ा खबर है कि इन्होंने डिनाई कर दिया कि इनकी डील थी टेस्ला के साथ, कुछ नहीं डील है, डिनाई कर दिया। लेकिन अगर बात करते हैं और चीज़ें तो और चीज़ें भी इसकी पॉजिटिव नज़र आती हुई नज़र आ रही है। दोस्तों तो सबसे लेटेस्ट लेटेस्ट खबर है टाटा पावर की, आप देख सकते हो रेस करेंगे 900 करोड़ रुपए विया वेंचर्स, तो आप बोल सकते हो ये इम्पैक्ट पड़ रहा है इसी वजह से स्टॉक के प्राइस में। और दोस्तों अगर रिजल्ट की बात करता हूँ, मैं आपको थोड़ा रिजल्ट भी दिखा देता हूँ और साथ में शेयर करूँगा स्टॉक का चार्ट व्यू। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आपको एंट्री कब करनी है किसी स्टॉक में, तो मैं बताऊँगा आपको वो तरीका जिस तरीके से आप स्टॉक में सबसे अच्छी एंट्री ले पाओगे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। तो भाई डेफिनेटली वो एंट्री के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। हाँ, कुछ भी समझ आएगा लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर देना, और साथ में कुछ समझ आएगा ना तो लाइक तो पक्का ही कर देना, ठीक है। तो लेके चलता हूँ आपको हमारे पहले इसके फंडामेंटल एनालिसिस की तरफ टाटा पावर की, कि भैया इस स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए। तो दोस्तों मैंने टाटा पावर की कंपनी के बारे में खोला हुआ है, जैसे आपको पता है राइट, इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड इसका काम है, ट्रांसमिशन, ठीक है। कंपनी के बारे में आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, सबको बहुत पता है इस कंपनी के बारे में। और जैसे आपको पता है टाटा का लो है स्टॉक में, ठीक है। बात करते हैं मार्केट कैप की, तो छत्तीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। Company N S C B S E दोनों में काम काज करती है। और अगर ऑल टाइम हाई की बात करते हैं दोस्तों, कंपनी अभी ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रही है, मतलब जो लास्ट ईयर का हाई था वो कंपनी आसपास के आसपास ट्रेड कर रही है। लो लगाया सत्ताईस रुपये का, ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो कि लोगों का पैसा साढ़े तीन सौ गुना कर दिया लास्ट कोविड हिट से, ठीक है। जब लास्ट कोविड हिट हुआ था तो स्टॉक ने सत्ताईस रुपये का लो लगाया था, वहाँ से बाउंस बैक कर चुका है। और डिविडेंड यील्ड भी आप देख सकते हो one point three seven percent के आसपास का डिविडेंड यील्ड है, काफ़ी अच्छा डिविडेंड यील्ड कंपनी दे रही है अपने शेयर होल्डर्स को, राइट। दोस्तों डिविडेंड यील्ड तभी दिया जाता है, दोस्तों डिविडेंड तभी दिया जाता है जब कंपनी प्रॉफिटेबल होती है, इस बात को आप ध्यान रख लो, ठीक है। और दोस्तों अगर बात करते हैं कंपनी का फेस वैल्यू, तो कंपनी का फेस वैल्यू मात्र एक रुपये का है, ठीक है। और कंपनी में अच्छा क्या है वो भी हम एक बार जांच लेते हैं और देख लेते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हो जैसे मैंने आपको बताया कंपनी एक अच्छा खासा डिविडेंड दे रही है अपने शेयर होल्डर्स को। सेल्स में गिरावट देखी गई है लास्ट कुछ सालों में, पाँच सालों में, ठीक है। तो एक नेगेटिव इंपैक्ट आप बोल सकते हो, इसी वजह से स्टॉक अपना 2008 का हाई अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया है, ठीक है। और स्टॉक में क्या अच्छा है एक बार वो जानने का प्रयास करते हैं और जानने का प्रयास करेंगे कि हमें किस प्राइस में एंट्री करनी है और लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में क्या हमें पूरा का पूरा पैसा इस स्टॉक में लगा देना चाहिए या नहीं। दोस्तों आप देख सकते हो जो कंपैरिजन करता हूँ पीयर कंपैरिजन की, तो पावर सेक्टर का स्टॉक है। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे तो ये अपने सेक्टर का लीडिंग स्टॉक नहीं है। लेकिन मैं स्टॉक आपको क्यों बोल रहा हूँ कि एक अच्छा स्टॉक बन सकता है, उसका रीज़न दोस्तों ये है कि ये टाटा का लोहा है, ठीक है। टाटा का नाम जहाँ जुड़ जाता है वहाँ पर आप बिलीव कर सकते हो। आपको नेक्स्ट एक दो सालों में प्रॉफिट नहीं होगा, लेकिन हाँ नेक्स्ट पाँच से दस सालों में डेफिनेटली प्रॉफिट हो सकता है अगर आपने एक अच्छी एंट्री स्टॉक में ली होगी, ठीक है। बाकी अगर आप चाहो तो दूसरे जो पावर स्टॉक्स है आप उनको भी रडार में रख सकते हो, काफ़ी अच्छे उनके प्रॉफिट्स है एज कंपैरिजन ये टाटा पावर, राइट। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको टाटा का टाटा का शेयर ही लेना है, बहुत सारे स्टॉक्स है पावर के जो आप इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हो, ठीक है।
तो दोस्तों मैं आपको उसके क्वार्टरली रिजल्ट ना दिखा के आपको दिखाता हूँ ईयरली रिजल्ट्स। तो दोस्तों आप देख सकते हो नौ दस ग्यारह में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट होता था वो काफ़ी अच्छा होता था, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ नेट प्रॉफिट। दोस्तों आप देख सकते हो नौ दस ग्यारह में जो नेट प्रॉफिट था वो लगातार बढ़ रहा था, दो हज़ार करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ था इसका नेट प्रॉफिट। लेकिन दोस्तों बीच में जो स्लोप आया इसको अच्छा खासा लॉस भी हुआ एक हज़ार करोड़ का, और लगातार इसने लॉस दिया। लेकिन दोस्तों देख सकते हो दो हज़ार आपका ये कितना है, मैं आपको दिखा देता हूँ, दो हज़ार मार्च दो हज़ार पंद्रह से, मार्च दो हज़ार पंद्रह से, मतलब दो हज़ार पंद्रह से कंपनी दोबारा से प्रॉफिट में आने लग गई और दोस्तों लगातार प्रॉफिट देख सकते हो लगातार बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये एक साइन था कि कंपनी एक अच्छा परफॉर्म कर सकती है फ्यूचर में, और उसने किया भी, ठीक है। लगातार स्टॉक का प्राइस भी ऊपर जा रहा है। और दोस्तों मुझे यही रीज़न मुझे लगता है कि भैया बीच में एक स्लोप आया था, आप बोल सकते हो कि कंपनी अच्छे खासे लॉस दे रही थी हज़ार करोड़ के आसपास, लेकिन उसने वहाँ से उसको ऊपर उठ के वहाँ से रिकवरी करके दिखाई और वहाँ से उन्होंने प्रॉफिट अच्छे खासे दिखाए 2015 से 2020 तक, और तो लगातार प्रॉफिट दे रही है ईयरली टू ईयरली बेसिस में। और डेफिनेटली जब से टाटा पावर की खबर चल रही है, ईवी स्टॉक्स जैसे आपको पता है बहुत रडार में है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल जब से आ रहा है तो पावर सेक्टर के जो स्टॉक्स है वो भी नज़रों में आ चुके हैं। तो डेफिनेटली आगे फ्यूचर में इसका ग्रोथ है और आप बोल सकते हो कि नेक्स्ट दस साल इसी पावर सेक्टर और आपके जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल स्टॉक्स है वो आउट परफॉर्म कर सकते हैं। और साथ में जो एआई स्टॉक्स होते हैं और जो जो इंटरनेट की सर्विसेज प्रोवाइड करवाते हैं ऐसे स्टॉक्स डेफिनेटली रडार में रख सकते हैं नेक्स्ट दस साल के लिए। तो भाई डेफिनेटली टाटा पावर को भी रडार में रख सकते हो। लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, ठीक ठाक कंपनी है। बात करते हैं इस कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसे मैंने आपको बताया कंपनी लगातार अपना शेयर होल्डिंग पैटर्न बढ़ा रहा है, मतलब जो मालिक है वो खुद ही अपने स्टॉक बाय कर रहे हैं नीचे के लेवल्स में। देख सकते हो मार्च 2019 में तैंतीस परसेंट की होल्डिंग थी और दिसंबर 2020 में आते थे फोर्टी सेवन परसेंट के आसपास की होल्डिंग हो गई उनकी। एफ I I का पैसा भी लगा हुआ ऑलमोस्ट बारह परसेंट के आसपास एफ I I का पैसा है और चौबीस परसेंट के आसपास डी I I का पैसा। तो दोस्तों देखिए जहाँ पर आपका promoter F I I D I I का पैसा लगा हो तो भाई आपको भी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। मात्र सोलह परसेंट के आसपास आपका पब्लिक का पैसा लगा हुआ है। और दोस्तों देखिए पब्लिक की जो होल्डिंग है वो बढ़ी है आपकी दिसंबर और सितंबर के महीने, मतलब जब स्टॉक का प्राइस आपका अस्सी और सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था तब जाके आपके जो जनरल पब्लिक है उन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ाई। तो कहने का मतलब है कि जो आपने बाय किया अस्सी से सौ रुपये जो रेंज है वो एक हाई हाई रेंज है, ठीक है। तो मैं आपसे बोलूँगा स्टॉक को थोड़ा और नीचे आने दो, ठीक है। नीचे कितना आएगा वो अभी आपको चार्ट के माध्यम से बताता हूँ। तो डेफिनेटली अगर स्टॉक आपको वहाँ मिलता है तो आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करके स्टॉक में भूल सकते हो, ठीक है। तो भाई फंडामेंटली कंपनी अच्छा लग रही है, कंपनी का बिजनेस नेक्स्ट दस सालों के लिए अच्छा काम कर सकता है। तो भैया स्टॉक में में रख सकते हैं। बाकी अब बात करते हैं स्टॉक के चार्ट व्यू की। दोस्तों मैंने मंथली चार्ट खोला हुआ, देखिए दोस्तों मंथली चार्ट पे इसने एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट किया, एक नहीं दो। ये जो दो हज़ार आठ का हाई आपको दिख रहा है, ये दो हज़ार आठ का जो हाई दिख रहा है, मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है यहाँ से, ठीक है। आप भी कर सकते हो, बहुत ईजी है। एक देख सकते हो ये, वन सेकेंड दोस्तों, दोस्तों ये, ये अगर आप ड्रॉ करोगे, ठीक है, तो दोस्तों आप देखो ध्यान से, तो ये यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है और स्टॉक ने यहाँ पर एक अच्छी खासी क्लोजिंग भी करी है, ठीक है। ये एक नहीं दो ट्रेंड लाइन का इसने ब्रेकआउट दिया है, एक ट्रेंड लाइन ये रही, एक ये रही, इन दोनों के ऊपर स्टॉक क्लोज कर चुका है। तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ इसने ब्रेकआउट दिया है। तो भाई डेफिनेटली ये स्टॉक अब बाय जोन में आ चुका है, मतलब बोल सकते हो बुल रन में आ चुका है। तो अब हमें अब क्या करना है, हमें अब सपोर्ट रजिस्टेंस चेक करने होते हैं। दोस्तों आप ध्यान से देखोगे, जैसे मैंने आपको बताया था वीडियो के शुरू में कि एक सौ सोलह रुपये, एक सौ सोलह रुपये के आसपास, एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास स्टॉक का है रेजिस्टेंस एरिया, देख सकते हो ये है रेजिस्टेंस एरिया और ये बना रहा है एक तरह का यू पैटर्न यहाँ पर, ठीक है। तो अगर ये एक सौ सोलह रुपये के ऊपर चले जाता है तो डेफिनेटली स्टॉक का बाय करके चल सकती हो और आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा, लेकिन स्टॉप लॉस होगा आपका ये, ठीक है, सत्ताईस रुपये का स्टॉप लॉस होगा और एक सौ सोलह में आप बाय करोगे तो मतलब आप सोच सकते हो कि आपका जो स्टॉप लॉस है वो आता है एट्टी परसेंट और सेवेंटी परसेंट का। तो समझ पा रहे हो, अगर आप सौ रुपये लगाने की सोच रहे हो तो भैया आपका सेवेंटी रुपये जीरो भी हो सकता है। लेकिन मुझे लगता है अगर ये डेफिनेटली, डेफिनेटली ये यू पैटर्न बनाता है तो आप क्या करना, आप थोड़ा पैसा एक सौ सोलह रुपये के प्राइस में बाय करके चल सकते हो, लेकिन आप थोड़ा दिमाग से खेलो और जब ये स्टॉक नीचे आए, ठीक है, ये यू पैटर्न कंप्लीट हो जाए उसके बाद ये मेरे, मेरे हिसाब से डेफिनेटली नीचे आएगा इसका फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट लेने के लिए, जो निकल के आता है सत-, सत्तर से अस्सी रुपये के आसपास। तो कभी भी फ्यूचर में स्टॉक आपको सत्तर से अस्सी रुपये के आसपास दिखता है, ठीक है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, आप स्टॉक को डेफिनेटली ग्रैब कर लेना आंखें बंद करके, ठीक है, सत्तर से अस्सी रुपये। अब बात करते हैं, ये तो होगी बात लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की। अब बात करते हैं शॉर्ट टर्म में कि भैया शॉर्ट टर्म में बताओ कितना रहेगा। और टारगेट तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो दो हज़ार आठ का हाई है आप उस टारगेट के लिए वेट कर सकते हो। और दो हज़ार आठ का हाई जब एक बार स्टॉक ब्रेक कर देगा तो डेफिनेटली आपको ये दो सौ से तीन सौ रुपये के टारगेट भी आराम से दिखा सकता है। अब बात करते हैं कि शॉर्ट टर्म में आपको उसमें ट्रेडिंग कैसे करनी है। शॉर्ट टर्म के लिए मैंने एक तरीका निकाला है, वो तरीका आपको मैं बता देता हूँ। उसके लिए मैं आपके लेकर चलता हूँ दूसरी इमेज की तरफ। तो ये मैंने डेली इमेज खोल रखी है टाटा पावर की। तो देखिए दोस्तों, इसमें आपको करना क्या है, आपको दो लाइनें दिख रही होगी, ये दो मैंने मूविंग एवरेज अप्लाई कर रखे हैं। एक है आपका चालीस, चालीस मूविंग एवरेज, देख सकते हो ये रहा, ठीक है, ये सिंपल मूविंग एवरेज अप्लाई कर रखा है मैंने चालीस का, ठीक है। तो दोस्तों मैं आप देख सकते हो मैंने चालीस मूविंग एवरेज अप्लाई कर रखा है, ठीक है, चालीस मूविंग एवरेज ये है सिंपल मूविंग एवरेज, चालीस आपको अप्लाई करना है Tata Power Share में, राइट। और जो आपको ये, ये ब्लू लाइन की दिख रही है, ब्लू लाइन, ये है नौ मूविंग एवरेज। तो दोस्तों आप ध्यान देखोगे तो ये स्टॉक चालीस मूविंग एवरेज के आसपास फैब में सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर जा रहा लगातार, ठीक है। तो आपको अब करना क्या है दोस्तों, एक ध्यान से देखोगे तो ये नाइन मूविंग एवरेज को अभी तक सब यहाँ दोबारा से भी नाइन नाइन सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। तो मतलब नौ मूविंग एवरेज चालीस मूविंग एवरेज स्टॉक का सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। तो आपको करना क्या है, लॉन्ग टर्म में अगर जब भी इन दो स्टॉक्स का क्रॉसओवर हो जाएगा, मतलब इन दो मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर हो जाएगा नीचे की तरफ, ठीक है, शॉर्ट टर्म में आप स्टॉक को सेल करके चल सकते हो। 40 मूविंग एवरेज और 9 मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर हो जाएगा नीचे की तरफ, तो स्टॉक को आप सेल करके चल सकते हो शॉर्ट टर्म में, ठीक है। लेकिन बाय कब करना है शॉर्ट टर्म में, उसका तरीका बहुत सिंपल है। ये दोबारा से स्टॉक नीचे आएगा तो ये दोबारा से इसी मूविंग एवरेज के आसपास 40 मूविंग एवरेज के आसपास सपोर्ट लेके ये बाउंस कर जाएगा। तो आपको वेट करना है 40 मूविंग एवरेज के, के आसपास आने का। और अगर ये स्टॉक दोबारा से 40 मूविंग एवरेज के नीचे जाने के बाद, जैसे ये गया था इधर पास्ट में, ये देख सकते हो ये गया था इधर, ठीक है, यहाँ गया था और ये बाउंस करके ऊपर दोबारा क्लोजिंग कर दी 40 मूविंग एवरेज के ऊपर, तो डेफिनेटली दोबारा से स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे आप बोल सकते हो कि हमें यहाँ स्टॉक में एक एंट्री प्राइस मिली थी और ये लगातार स्टॉक देख सकते हो कितने रुपये मिलती है, हमें 70 रुपये के आसपास, 75 रुपये के आसपास मिली थी। तो ये अभी तक उसी मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है, 40 मूविंग एवरेज के ऊपर। जब तक हम दोबारा स्टॉक को सेल नहीं करेंगे, जब तक वो दोबारा से नीचे की तरफ क्लोज नहीं करता है 40 मूविंग एवरेज के नीचे। और अगर शॉर्ट टर्म बाय करना है, मैंने आपको बतला दिया है, बाकी लॉन्ग टर्म का मैंने आपको बतला दिया कि लॉन्ग टर्म में आपको कैसे बाय करना है Tata Power Share को, ठीक है। तो अगर कुछ समझ आया तो मेक श्योर लाइक से सब्सक्राइब कर देना, और कुछ पूछना है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, डेफिनेटली उत्तर मिल जाएगा।